वाह क्या IPO है।
वाह क्या IPO खास पेशकश हमारी और IPO बाजार से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर पे आपको सटीक जानकारी मिलती है। IPO से जुड़ा कोई सवाल है तो अभी आप भेज दीजिए ताकि आपके सवाल पे चर्चा हो जाए। और इसमें हम सिर्फ IPO से जुड़ी हुई बातें ही करते हैं और हर रोज़ की तरह हमारे साथ शौर्य जुड़ चुके हैं। और आज जो है दिन काफ़ी महत्वपूर्ण, दो लिस्टिंग हुई और इस गिरते बाजार में भी काफ़ी अच्छी लिस्टिंग कही जा सकती है, क्योंकि जिस तरीके से पैनिक देखने को मिल रहा था बाजार के अंदर।
जी।
शौर्य बताइए क्या कुछ नंबर्स कह रहे हैं?
जी बिल्कुल सही। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एमक्योर फार्मा से। एमक्योर फार्मा NSE पर लिस्ट हुआ है 1325 पर। इसका इश्यू प्राइस था 1008 का, यानी इश्यू प्राइस है 31.45% के प्रीमियम पर लिस्ट हुई। और लिस्टिंग के बाद भी हमने देखा स्टॉक थोड़ा ऊपर चढ़ता हुआ ही नजर आया। इसने 1385 का हाई लगाया और अभी जो है 1352 के आसपास चल रहा है, यानी जितने पे लिस्ट हुआ था उससे ज़्यादा के प्राइस पर अभी चल रहा है और उसका ऐसा लग रहा है वहाँ पे आके थोड़ा स्टेबल हो गया है।
थोड़ा सा स्टेबल हो गया है, लेकिन अच्छी लिस्टिंग कही जा सकती है एमक्योर फार्मा की। और कई लोगों को जो है जो है हालांकि सड़सठ गुना सब्सक्राइब हुआ था, लेकिन काफ़ी लोगों को के सवाल इस पर आ रहे हैं लगातार कि क्या करना चाहिए। सर काफ़ी लोग हैं जो अभी होल्ड कर रहे हैं, जिन्होंने लिस्टिंग गेन लेके नहीं निकले हैं, उनको क्या होल्ड करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? और जो लोग निकल गए हैं उनके लिए क्या सलाह रहेगी? खैर उन्होंने तो मुनाफा बुक ही कर लिया अपना। आपकी राय क्या होगी आज की लिस्टिंग को देख करके?
जी देखिए, जिस तरह का पहले भी मुझे याद पड़ता है विपुल जिसका डिस्कशन हुआ, जिस तरह से लिस्टिंग का जो प्राइस है वो बेसिकली थोड़ा महंगा पड़ जाता है।
बिल्कुल।
अगर कंपनी के ओवरऑल फाइनेंशियल्स को देखें, पहले भी हमने उसको डिस्कस किया है कि एक अच्छा रिटर्न ऑन इक्विटी है सत्रह परसेंट के आसपास का, थोड़ा सा डेट टू इक्विटी में कहीं ना कहीं फाइनेंस इसको अगर आप फार्मा सेक्टर को देखें थोड़ा सा हायर साइड पर है। अगर आप चार्ट को देखें तो मुझे लगता है कि इसमें कहीं ना कहीं स्टॉप लॉस बनाना चाहिए तेरह सौ पचास रुपए पर और बने रहना चाहिए। अगर सस्टेन करता है तो दोबारा आपको तेरह सौ तिरासी ऊपर तरफ जा, जाता हुआ दिखाई देगा, बट जल्दबाजी में एग्जिट ना करें, तेरह सौ पचास का स्टॉप लॉस बनाएं और बने रहें।
चलिए, और जो लोग सर फ्रेश एंट्री करना चाह रहे हैं, क्योंकि ये भी सवाल आ रहे हैं कि क्या करंट लेवल पे फ्रेश एंट्री करनी चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी तीस चालीस परसेंट का लिस्टिंग इन आ चुका है, तो क्या फ्रेश एंट्री आपको सही लग रही है या खतरनाक लग रही है?
देखिए, फ्रेश एंट्री बहुत ज़्यादा स्पेकुलेटिव हो जाएगा एक IPO की लिस्टिंग पर फ्रेश एंट्री करना।
हम्म,
मैं घंटे के चार्ट पे आपको एडवाइस कर रहा हूँ विपुल जी, वो बहुत अच्छी चीज़ नहीं है इस तरह से फ्रेश एंट्री करना। ये इस तरह से अगर आपको ट्रेडिंग करनी है, बहुत सारे स्टॉक्स आपको मिलेंगे वहाँ ट्रेड कर।
बिल्कुल सही बात
मैंने इसलिए बताया तेरह सौ पचास का स्टॉप लॉस, रीजन बीइंग कि पिछले तीन एक घंटे में सस्टेन कर रहा है, और जिसके पास है, अगर मान लीजिए ऊपर जाता है, किसी को IPO में ही मिला हुआ है और ऊपर चला जाता है तो सर ठीक है, जहां तीन सौ साठ वहीं तीन सौ पचास, ठीक है, तो आप बने हैं तो बने रहिए सर।
जी, बिल्कुल।
हो सकता है कि अपना जो हाई है इसका तेरह सौ अस्सी, तेरह सौ अस्सी उसको तोड़े, ऊपर की तरफ धीरे धीरे सस्टेन करके चले। नई एंट्री लेने का कोई मतलब नहीं है।
ठीक है, तो ये राय निकल करके आती हुई। इस बीच एक IPO पर भी एक और IPO पे सवाल आया हुआ है सर, हमारे एक दर्शक हैं और अनमोल कीर्तन के नाम से करें, नमस्ते विपुल जी, मैं डेली आपका शो हरियाणा हिसार से देखता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद सर कि आप नियमित दर्शक हैं हमारे। कह रहे हैं मेरे पास IPO के समय से Jupiter Life Line Hospital के शेयर ले रखे हैं, अ, अभी ये जानना ये चाह रहे हैं कि क्या दो दो लॉट इन्होंने लिए हुए हैं, अ, अभी ये जानना चाह रहे हैं क्या करना चाहिए। 1334 का भाव अभी देखने को मिल रहा है, आज तीन साढ़े तीन परसेंट Jupiter Life Line का भाव, Jupiter Life Line का शेयर ट्रेड करता हुआ तेरह सौ तैंतीस, साढ़े तीन परसेंट ऊपर। आपकी, आपका भाव, आपकी सलाह क्या रहेगी सर? चार्ट पे क्या लग रहा है, अभी बने रहना चाहिए इनको?
जी तो देखिए अगर आप चार्ट कहीं देखें इसका तो मुझे नहीं, एक सेकेंड, यस सो देखिए तेरह तेरह सौ चौंतीस का भाव है। पिछले अगर आप देखें तो करीब जून के बाद, हाँ, अगर आप लंबी अवधि में देखें तो मुझे एक सेकेंड, जी जी
इसका इशू प्राइस सर सात सौ पैंतीस रुपये का था, तो इनको लगभग डबल हो चुका है, इनका, इनको प्रॉफिट मिल रहा है जी, तो क्या करना चाहिए सर?
जी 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 तो साहब देखिए ऐसा है, जी जी बिल्कुल, तो देखिए 1270 अगर आप पिछले तीन ए का कंसोलिडेशन जोन देखें तो वही है 1270 1280, तो उसका स्टॉप लॉस लेकर बने रहे।
हम्म
मुझे लगता है इस पर्टिकुलर ट्रेंड में करीब 1390 तक का भाव आपको भी देखने को मिल जाएगा। थोड़ा और ऊपर चलेगा तो हो सकता है 1490 भी देखने को मिल जाए, तो 1390 तो देखिए आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपने IPO के समय पे लिया तो एक बार 1270 का स्टॉप लॉस लगाइए, आपको काफी नीचे मिला था, मेरे ख्याल से लिस्टिंग इसकी करीब नौ सौ साठ और नौ सत्तर रुपए के आसपास की हुई थी, तो वहां आप बना लीजिए, आप हाँ बारह सत्तर का स्टॉप लॉस लगाइए, बने रहिए।
हम्म बिल्कुल जी,
पहला टारगेट कहीं ना कहीं चौदह सौ रुपए का है।
ठीक। चलिए, तो ये राय आपके लिए निकल करके आती हुई। अब चलते हैं शौर्य के पास और जानते हैं आज की दूसरी लिस्टिंग पे क्या रणनीति होनी चाहिए। शौर्य, शौर्य बताइए।
जी, दूसरी लिस्टिंग अच्छी हुई है, कंपेरेटिवली ज़्यादा अच्छी हुई है बंसल वायर्स की। Bansal Wire NSE पर 356 पर लिस्ट हुआ था, इशू प्राइस था 256, यानी इशू प्राइस है 39% के प्रीमियम पर लिस्ट होता हुआ नजर आया था। लेकिन उसके बाद स्टॉक हल्का सा गिरा है, 2% की गिरावट के साथ अभी 248 के आसपास चलता हुआ नजर आ रहा है। ऐसा लग रहा है वहां पे जाके अब ये स्टॉक स्टेबल होता हुआ नजर आ रहा है।
चलिए, उनतालीस परसेंट का प्रीमियम इस गिरते बाजार में अगर मिल रहा है तो इसे काफ़ी अच्छी लिस्टिंग कही जाएगी। और Bansal Wire को लेकर के अभी क्या रणनीति होनी चाहिए? आ, इस बीच अनवर शेख साहब कह रहे हैं क्या सर, क्या एसएमई शेयर को बाद में बाई नहीं किया सकता? क्यों नहीं किया सकता सर? लेकिन हाँ, वॉल्यूम की समस्या रहती है, अगर उसमें वॉल्यूम नहीं होगा तो आपको खरीदने बेचने में थोड़ी सी समस्या हो सकती है, लेकिन आजकल तो वॉल्यूम भी वहाँ पे भी बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। आ, सर इसमें क्या कुछ रणनीति होनी चाहिए? आ, अच्छी लिस्टिंग कह सकते हैं इसको?
विपुल जी मुझे याद पड़ता है Bansal Wire का डिस्कशन आपने किया था। देखिए कैप, कैपिटल गुड्स सेगमेंट में कंपनी काम करती है, पचास से ऊपर कंपनी को इसका को, को प्रोडक्ट एक्सपोर्ट है।
बिल्कुल
और आपने देखिए पॉलीकैब, आर आर काबिल वगैरह स्टॉक्स देखे हैं किस तरह से उन्होंने कैपिटल गुड्स में किस तरह से धमाल मचाया हुआ है। तो अगर आप Bansal Wire को देखिए मुझे लगता है कहीं ना कहीं ऊपर तरफ रेजिस्टेंस है, जैसे खुला है तीन सौ पचास रुपए के भाव से एक रेजिस्टेंस है, वहां से कहीं ना कहीं बिकवाली देखने को मिल रही है। अगर आप हैं तो एक आप स्टॉप लॉस डाल लें, वो करीब करीब आप रखें तीन सौ चालीस रुपए के पास, तीन सौ, तीन सौ छियालीस का भाव है, 340 के नीचे चला जाए, घंटा पर सस्टेन करे, एग्जिट कर जाइए, अदरवाइज बनी रहिए।
ठीक, चलिए तो और, और सर यहाँ पे चेस करने की कोई आवश्यकता तो नहीं है बंसल को भी?
बिल्कुल चेस करने की आवश्यकता नहीं है सर, बिल्कुल परेशान मत होइए, स्टॉक सस्टेन करेगा, अपने आप आपको बाय का, बाय का सिग्नल देगा।
ठीक ठीक सर। आ, इस बीच जो है जिग्नेश बबरिया जी कह रहे हैं कि Indegene के IPO इनको अलॉट हुए थे, चार सौ बावन के भाव पर उनको ये अलॉटमेंट हुई थी। लॉन्ग टर्म व्यू जानना चाह रहे हैं। Indegene चार सौ बावन पे इन्होंने के भाव पे अलॉटमेंट हुई थी, पाँच सौ सड़सठ का भाव है, तो ठीक प्रॉफिट इनको मिल रहा है। लॉन्ग टर्म नज़रिया जानना चाह रहे हैं कि क्या यहाँ पर बने रहना चाहिए या नहीं बने रहना चाहिए। आपकी सलाह क्या रहेगी सर Indegene को लेकर के? क्या यहाँ पर अभी भी कुछ ऐसी स्थिति दिखाई दे रही है कि इनको बने रहना चाहिए?
तो देखिए, मैं फंडामेंटल्स तो इस कंपनी के अभी नहीं देख पा रहा हूँ, लेकिन मैं आपको चार्टिकली कहीं जी मैं जी जी
नहीं, कोई बात नहीं, आप चार्ट्स पे जो भी अवेलेबल हैं थोड़े, हालांकि बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं होंगे, लेकिन आ, क्या जो कुछ भी आप सलाह देना चाहें इनको सर?
जी जी अगर आप हैं तो देखिए करीब पिछले तीन वीक का कंसोलिडेशन जोन है पाँच सौ, पाँच सौ चालीस, पाँच सौ पैंतालीस, उसी को स्टॉप लॉस पकड़ लीजिए, बने रहिए। अगर वो स्टॉप लॉस नहीं टूटा तो आपको, अगर बाजार भी सस्टेन हो गया निफ्टी, तो कहीं ना कहीं आपको 590 से लेकर के 615 तक के भाव भी देखने को मिलेंगे। जब वो लेवल आए तब आप सोचिएगा आपको एग्जिट करना है नहीं करना है, बट अभी तो आप एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस 545 के पास रखिए।
चलिए तो फिलहाल अब इस जो है सेगमेंट को यहीं पर समाप्त करते हैं। शौर्य, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज की इस चर्चा में जुड़ने के लिए और बताने के लिए कि आखिर में किस तरह की लिस्टिंग यहाँ पर देखने को मिली है।
वाह क्या IPO है।